नमस्कार फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, मैं हूं Parmeshwari Paikra. Welcome to my YouTube channel Parmeshwari Paikra में आपका स्वागत है। आइए मैं आप लोगों को stock market में एनालिसिस कैसे किया जाता है और टीकर के माध्यम से कैसे एनालिसिस किया जाता है उसके बारे में मैं बताने जा रही हूँ। सबसे पहले हम गूगल में जाकर टीकर लिखकर सर्च करेंगे, उसके बाद फिनोलॉजी टीकर को क्लिक करेंगे तो वहाँ पर हमें सर्च ऑप्शन दिखाई देगा। उस सर्च ऑप्शन में हम जिस शेयर के बारे में देखना है उस शेयर को हम लिखेंगे, उसके बाद उनकी बारे में हम जान सकेंगे। तो जैसे कि हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड है, जिसके प्रोडक्ट सभी लोग रोज़ यूज करते हैं, उसके बारे में हम जानना चाहेंगे। और ये वे कंपनी होती हैं जो रोज़मर्रा के ज़रूरतों को पूरी करने वाली प्रोडक्ट बनाती है, जैसे साबुन, शैम्पू, डिटर्जेंट, ये सभी ये कंपनियां बनाती हैं। ये एफ एम सी जी की सबसे बड़ी कंपनी है। एफ एम सी जी मतलब फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स होता है। अब कंपनी की मार्केट कैप क्या होती है और उसे कैसे निकालते हैं, और यदि किसी कंपनी के ऑनर बनना चाहते हैं और उसे पूरा पूरा खरीदना चाहते हैं तो आपको कितना पे करना पड़ेगा। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर को अभी वर्तमान में खरीदने पर पाँच लाख चौरानवे हज़ार करोड़ रुपए के लगभग आपको पे करना होगा, तभी आप उस कंपनी के पूरा सौ परसेंट ऑनर बन सकते हैं। अब इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या होगी, तो इनका सूत्र है price of one share into number of shares को मल्टीप्लाई कर देंगे तो इनके प्राइस कितना है पच्चीस सौ अट्ठाईस रुपये और इनके टोटल शेयर हैं दो सौ चौंतीस दशमलव छियानवे करोड़। तो इनके प्राइस पच्चीस सौ अट्ठाईस into number of total shares को गुना करेंगे तो जो निकलेगा वही क्या है, इनके मार्केट कैपिटलाइजेशन है। यदि हम कंपनी के सारे शेयर्स को ख़रीदना चाहते हैं तो इसकी रेट मार्केट कैप ही बताती है कि कितना पैसा पे करना पड़ेगा और कंपनी कितनी बड़ी है इसकी अंदाज़ा हम कहाँ से लगा सकते हैं, तो मार्केट कैप से ही लगा सकते हैं। अब हिंदुस्तान यूनिलीवर कंपनी जो है वो क्या बिजनेस करती है, क्या काम करती है और क्या बनाती है, इन सबको ध्यान में रखते हुए आप निवेश कर सकते हैं। और इस कंपनी में बिल्कुल आंख बंद करके भी निवेश नहीं करना है, आप अच्छी तरह से एनालिसिस कर लें तभी आप निवेश करेंगे। अब अगला पॉइंट है कंपनी की पीई कैसे निकाला जाता है। पीई मतलब प्राइस टू अर्निंग रेशियो होता है। तो आइए हम इनकी पीई कैसे निकालते हैं इसके बारे में मैं बताती हूँ।
जैसे एग्जाम्पल के रूप में हम अर्निंग पर शेयर निकालते हैं तो मान लीजिए एक दुकान है जो साल का कितना कमाता है, सौ रुपये कमाता है और उसमें चार पार्टनर हैं, सबका हिस्सा एक बटा चार, एक बटा चार, एक बटा चार और एक बटा चार हैं। तो उस दुकान में हर कोई को कितना मिल रहा है, पच्चीस परसेंट मिल रहा है और टोटल शेयर कितना है, चार है और, और चारों के पास एक एक शेयर है, तो कितना कमाती है, सौ रुपये। तो टोटल प्रॉफिट एक इंसान को कितना मिल रहा है, पच्चीस रुपये। तो ये वही पच्चीस रुपया ही इनका क्या है, पीई रेशियो है, अर्थात अर्निंग पर शेयर बराबर पच्चीस रुपये। उसी प्रकार हिंदुस्तान यूनिलीवर का अर्निंग पर शेयर अड़तीस दशमलव पचास रुपये है। तो इनके पीई का क्या मतलब हुआ, तो पीई मतलब नेट प्रॉफिट बराबर टोटल मुनाफा को टोटल शेयर से हम भाग दे देंगे, जो निकलेगा वही क्या है, इनका पीई है। लेकिन एच यू एल अर्थात हिंदुस्तान यूनिलीवर वर्तमान में पच्चीस सौ अट्ठाईस रुपये में मिल रहा है और इनके एक साल का कमाई में कितना रुपया मिल रहा है, अड़तीस दशमलव पचास रुपये। अभी आप वर्तमान में एच यू एल को खरीदेंगे तो पच्चीस सौ अट्ठाईस रुपये में खरीदेंगे, तो इनका पी का क्या मतलब हुआ, तो एक साल की कमाई का कितना गुना पैसा हमें देना पड़ेगा। यदि हम इसे अड़तीस दशमलव पचास के रेट पे खरीदते तो इनका पी कितना होता, एक होता। लेकिन अभी वर्तमान में इनका रेट क्या है, पच्चीस सौ अट्ठाईस रुपये। तो हमें इनका पी निकालना है तो प्राइस पी बटे ई पी एस मतलब अर्निंग पर शेयर को डिवाइड कर देंगे तो कितना मिलेगा, पच्चीस सौ अट्ठाईस बटे अड़तीस दशमलव पचास बराबर पैंसठ बराबर इनका पी कितना निकला, पैंसठ। तो आज हम हिंदुस्तान यूनिलीवर को खरीदेंगे तो हम पहले की अपेक्षा इनका कितना गुना दे रहे हैं, पैंसठ परसेंट गुना हम अधिक पैसा दे रहे हैं। तो आप ये सोच सकते हैं कि अब इस शेयर को हम खरीदेंगे या नहीं खरीदेंगे, ये खुद से पूछें। अर्थात यदि आप किसी शेयर को खरीदना चाहते हैं तो पहले खुद से अच्छी तरह से एनालिसिस कर लें, उसके बाद ही उस कंपनी में निवेश करें। मान लिया जाए यदि आपको एक दुकान पैंसठ रुपये में मिलता है और यदि कहता है मैं आपको इसको पैंसठ रुपये में बेचता हूँ और आपको एक साल में एक रुपये कमाई होगा, तो क्या आप खरीदना चाहेंगे?
एच यू एल कंपनी ने लगातार अपना मुनाफा बढ़ाया है। लगभग 20 से 30 सालों तक लगातार मुनाफा बढ़ते ही आ रहा है। आइए देखते हैं ये मुनाफा कैसे बढ़ता है। आइए प्रॉफिट ग्रोथ का चार्ट देखते हैं। तो पिछले एक साल में दस दशमलव छियासी परसेंट का ग्रोथ किया है। उसके बाद पिछले तीन सालों में तेरह दशमलव सैंतालीस परसेंट, उसके बाद चौदह दशमलव पैंतालीस परसेंट का ग्रोथ किया है। किसने? हिंदुस्तान यूनिलीवर ने। अब हिंदुस्तान यूनिलीवर महंगा है या सस्ता है, ये किस पर निर्भर करता है? तो ये इनके पी पर निर्भर करता है। इनके पी कितना है? पैंसठ दशमलव सड़सठ परसेंट। ये पी रोज़ बदलते रहता है। क्यों? क्योंकि ये प्राइस पर डिपेंड करता है, अर्थात प्राइस गिरेगा तो पी भी गिर जाएगा और प्राइस बढ़ेगा तो पी भी बढ़ जाएगा। एक साल का इनका अर्निंग का कितना परसेंट भाव ये दे रहा है? तो पैंसठ दशमलव सड़सठ परसेंट। अब इनके हिस्टोरिकल चार्ट को देखें, जिसमें एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल तक के आप चार्ट को देख सकते हैं। ये आठ साल तक का भी डेटा देता है। एच यू एल अभी वर्तमान में महंगा है, उतना पी पे ये कभी नहीं रहा जितना अभी महंगा है। कंपनी ग्रोथ होगा तो उनका पी भी बढ़ सकता है, लेकिन एक दो साल में लगातार ये तेज़ी से बढ़ रहा है तो मार्केट भाव भी बढ़ेगा। और इनका पी पहले चालीस पे था, लेकिन अभी वर्तमान में सड़सठ दशमलव पचहत्तर परसेंट के आसपास चल रहा है। एच यू एल पिछले साल तेरह परसेंट का ग्रोथ किया है और आगे और तेज़ी से बढ़ते जा रहा है, अर्थात ये वर्तमान में पैंसठ परसेंट के पी पर है। तो क्या हमें पैंसठ परसेंट के पी पर बाय करना चाहिए या नहीं? यदि कोई कंपनी 50 पी पे 10 का प्रॉफिट देता है और 30 से 40 पी पर 20 का प्रॉफिट देता है, तो हमें कंपनी के पी देखकर बाय नहीं करना है। अर्थात किसी कंपनी की हिस्टोरिकल चार्ट जिसमें दो तीन सालों का चार्ट दिया हुआ रहता है और ग्रोथ चार्ट को अच्छी तरह से एनालिसिस कर ले, उसके बाद ही उस कंपनी में निवेश करें और ख़ुद की एनालिसिस बहुत ही ज़रूरी है, तभी इन्वेस्ट करें। उसी प्रकार एक दूसरी कंपनी कोलगेट है, जिनका हिस्टोरिकल चार्ट देखें तो ये पहले 40 से 50 पी के बीच रहा और इनकी चार्ट देखें तो एक साल में ये चार दशमलव पंद्रह परसेंट, उसके बाद तीन साल में ग्यारह परसेंट, फिर अगले पाँच सालों में ये तेरह परसेंट का रिटर्न दिया है। तो ये हर तीन तीन साल में इतना बेहतर से बेहतर दिखाया है। तो आप ये नहीं सोचेंगे कि इसमें मैं इन्वेस्ट नहीं करूँगा, बल्कि इंटरेस्ट लगेगा और आप इसमें इन्वेस्ट करने की सोचेंगे। तो कौन सा कंपनी फर्दर रिसर्च के लायक है यह ध्यान रखिए और इनका मार्केट कैप देखकर ही इसमें इन्वेस्ट करें या नहीं। जैसे अगर आप एच यू एल को ख़रीदना चाहेंगे, इनका पूरा पूरा आनर बनना चाहेंगे तो इनका रेट पाँच लाख चौरानवे हज़ार करोड़ रुपये हैं, जबकि इन्फोसिस का कम है और एच डी एफ सी का लगभग एच यू एल के बराबर है। तो आप ये सोच सकेंगे कि किसमें का शेयर आपको ख़रीदना है। जैसे साबुन है, केचप है, नूडल्स बनाते हैं, ये कंपनी को ख़रीदना है। ये सभी आप सोचेंगे। जिस प्रकार आप बाज़ार जाते हैं तो बीस रुपए लेकर जाते हैं तो आप सोचेंगे कि आज कौन सा सब्जी खाना है, ये हिसाब से आप सोच कर सब्जी लाते हैं। उसी प्रकार आप एच यू एल खरीदेंगे या I T company या एच डी एफ सी या बैंक खरीदेंगे, ये आपके ऊपर निर्भर करता है, क्योंकि आपके पास लिमिटेड पैसा है तो आप अपने हिसाब से उसे इन्वेस्ट करें, अच्छी तरह से एनालिसिस करें, खुद के रिसर्च पर निवेश करें, आंख बंद करके निवेश ना करें, क्योंकि ये कीमती रुपया आपका है, इसलिए निवेश आपको करना है। पी रेशियो के अनुसार आंख बंद करके निवेश नहीं करना है, आप अच्छी तरीक़ा से एनालिसिस करें। प्लीज़ मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे वीडियो लाते रहूँगी। Thanks for watching this videos. नमस्कार।